दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel competition preparation पे। दोस्तों, इस वीडियो में हम बहुत बेहतरीन question लेके आए हैं और special question की जो सीरीज चल रही थी उसमें एक question और ऐड हो जाएगा। question पढ़िएगा, आप लोग ट्राई करिएगा खुद से सॉल्व करने की, और I hope आप में से ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे परिचित भी होंगे इस प्रश्न से। लेकिन इसमें कुछ बेहतरीन कॉन्सेप्ट आज हम सीखते हैं। इसका कहा गया, if the five digit number 538XY is divisible by 3, 7 and 11। यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, जैसे अभी इसी को 72 से डिविजिबल कह दिया जाता तो आप 8 और 9 से चेक कर लेते, अगर मैं 36 से कहता 4 और 9 से चेक कर लेते, लेकिन यहाँ पे तीन संख्याएं दी गई हैं और तीनों 3, 7 और 11 दी गई हैं, उससे डिविजिबल दिया गया इस number को, तो आपको वैल्यू निकालनी है x square plus y square. अब x square plus y square केवल और केवल तभी निकलेगा जब एक्स और वाई की वैल्यू पता हो, तो हमें एक्स और वाई की वैल्यू हर हाल में निकालनी पड़ेगी। अच्छा, कई बार आप कह देंगे कि सर मैंने ऑप्शन रख के चेक किया, एक्स बराबर इतना रखा, वाई बराबर इतना रखा, आंसर आ गया। अच्छा, पहली मेथड तो ये हो गई कि हिट एंड ट्रायल से आपने कर लिया। सेकेंड मेथड क्या हो गई कि आप क्या काम करें कि 3 से divisibility चेक करें, 7 से divisibility चेक करें, 11 से divisibility चेक करें। सबकी divisibility चेक करने का पता ही होगा। तो मैं बता दूं पहले आपको थोड़ा सा तरीका, अगर आपको नहीं पता कि 3 से divisibility कैसे चेक करते हैं, 7 से कैसे, 11 से कैसे। तो 3 से divisibility का नियम है कि संख्या के सम ऑफ डिजिट्स यानी कि अंकों का योग 3 से कटना चाहिए। 7 के divisibility का रूल है कि आपको क्या करना है कि जैसे मान लो 5 5 2 दे दी गई, ठीक है, 5 5 2 दे दी गई, या ऐसे करिए, ऐसे करिएगा, मान लीजिए आपको दे दिया गया 2 4 0 1, एक संख्या दे दी गई और कहा गया इसे 7 से चेक करो कि डिविजिबल है कि नहीं। तो यूनिट डिजिट लीजिएगा, यूनिट डिजिट का दूना करिएगा तो 1 का दूना 2 हो गया, और जो रिमेनिंग संख्या है उसमें से इसको घटा दीजिए, यानी 240 माइनस 2 कर दीजिए। तो 240 में से 2 घटाएंगे तो 238 बचेगा। अब इसको 7 से डिवाइड डिवाइड करके देखिए तो 7 तिया इक्कीस, दो आठ, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट। अगर ये संख्या हमारी कट जाती है तो ये 7 से डिविजिबल हो जाएगी, समझ रहे हैं। यानी आपको यूनिट डिजिट लेना है, यूनिट डिजिट का 2 गुना करना है, आपने कर लिया। उसके बाद में आपको जो रिमेनिंग संख्या बच रही है उसमें से इसके 2 गुने को घटाना है। जो संख्या प्राप्त होती है वो अगर हमारी 7 से कट रही है तो हमारी संख्या 7 से कटेगी। ऐसे भी कर सकते हैं, लेकिन ये लेंदी प्रोसेस हो जाए। और 11 से divisibility का रूल है कि अगर मान लो 1331 या एक ऐसी संख्या लेते हैं जो 11 से कट रही हो, अगर इसको 11 से divisibility चेक करनी है तो अल्टरनेट डिजिट का सम ले लीजिए, 1 3 का सम 4 और 1 3 का सम 4। अब आपको क्या करना है, जो सम लिया है उनका अंतर लीजिए, तो जो अंतर है वो या तो 0 होगा या तो 11 के टेबल का होगा। अगर वो 0 है तब भी 11 से कटेगी, और अगर 11 के टेबल का है तो भी 11 से कटेगी, ठीक है। लेकिन इस question में ऐसा हम नहीं करेंगे। देखिएगा इस question को कैसे करेंगे। कहा गया कि एक 5 अंकीय संख्या है 538XY। इस संख्या को मैं दोबारा लिख दूँ, कोई तकलीफ आपको नहीं होगी। 538XY हिंदी माध्यम वालों के लिए और अंग्रेजी माध्यम वालों वालों के लिए 538XY मैंने लिख दी। अच्छा, अगर कोई संख्या मैं कहता कि 3, 7 और 11 से नहीं, तीन या ऐसे कहता सात ग्यारह और तेरह से कट रही है, तो आपको ये भी question इजी हो जाता, क्योंकि सात ग्यारह तेरह से अगर कोई संख्या कटती है तो वो हमारी एक हज़ार एक से कटेगी, और कोई संख्या एक हज़ार एक से तभी कटती है जब उसके तीन डिजिट रिपीट हो जाएं दो बार। कोई छः अंकीय संख्या एक हज़ार एक से तभी कटती है जब तीन अंक लगातार दो बार आ जाए। जैसे कोई तीन अंक लिखिए एक दो तीन और फिर एक दो तीन लिख दीजिए, तो ये संख्या हमारी एक, एक हज़ार एक से कटेगी। ऐसे मैं कहूँ चार सात तीन लिख दीजिए और फिर चार सात तीन लिख दीजिए, यानी ये संख्या तीन तीन संख्याओं का ग्रुप, एक इधर बंडल एक इधर बंडल, दोनों लिख दिया मैंने, तो ये संख्या है हमारी किससे कटेंगी, एक हज़ार एक से। यानी कोई तीन संख्याएँ लगातार दो बार लिख दी जाएँ तो संख्या जो बनेगी उससे वो हमारी कटेगी। अगर X Y Z X Y Z के फॉर्म की कोई संख्या है छः अंकीय संख्या, तो वो एक हज़ार एक से कटेगी। लेकिन क्या तेरह यहाँ पे दिया गया? नहीं। अब देखिए अब परेशानी और बढ़ गई, लेकिन इस परेशानी का समाधान है। अगर कोई संख्या सात और ग्यारह से कट रही है तो ये किससे कटेगी? सात गुणे ग्यारह सतहत्तर से कटेगी। जैसे मैं सतहत्तर का, जैसे अगर आपसे कोई पूछे कोई संख्या सतहत्तर से कट रही है तो वो किससे कटेगी, आप कहेंगे सेवन से भी डिविजिबल होगी, इलेवन से भी डिविजिबल होगी। अच्छा, अब आपको मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ कि कोई संख्या सेवेंटी सेवन से कब कटती है, कोई संख्या सेवेंटी सेवन से कब कटती है। तो आप एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि अगर कोई छः अंकीय संख्या है, कोई छः अंकीय संख्या है तो इसको पहले छः अंकीय बनाइए। छः अंकीय बनाने के लिए क्या करेंगे, हम एक जीरो लगा देंगे, यानी zero five three eight X Y. अब ये कैसी संख्या बन गई, छः अंकीय संख्या बनी। और ये छः छः अंकीय संख्या सतहत्तर से तभी कटेगी जब हम क्या काम करें, लास्ट वाले तीन डिजिट उठाइए। लास्ट वाले तीन डिजिट मैंने उठा लिया एट एक्स वाई, और इसमें से आगे के जो रिमेनिंग थ्री डिजिट्स हैं उनको घटाइए, zero five three. Eight X Y में से जीरो फाइव थ्री घटाइए। अब आपकी जो भी संख्या आएगी वो सतहत्तर से कटनी चाहिए। यानी मैंने क्या कहा कि एट एक्स वाई लास्ट की थ्री डिजिट उठाइए, यानी टेंस वंस और हंड्रेड डिजिट उठाइए, यानी कि सैकड़े दहाई और इकाई का अंक उठाइए, उससे जो संख्या बन रही है उसको उठाइए, और जो तीन संख्याएं छोड़ी थी शुरू की वो आप उठा के उसमें से घटाइए। अब जो अंतर आएगा वो सतहत्तर से घटना चाहिए। अब आप एक चीज़ बताइए, आठ एक्स वाई यानी कि हमारी संख्या कुछ ऐसी बन रही है आठ सौ समथिंग, और उसमें से तिरपन घटाएंगे तो हमारी संख्या कितनी आएगी? आठ सौ समथिंग में से अगर तिरपन घटाएंगे तो हमारी संख्या कैसी आएगी? हमारी संख्या कुछ सात सौ या आठ सौ करके आएगी, आठ सौ कुछ करके या सात सौ कुछ करके आएगी। अरे क्योंकि आठ सौ से घटाया गया तिरपन, अब आपका चाहे अगर तिरपन से छोटी डिजिट यहाँ पे होगी तो सात सौ कुछ करके आएगी, अगर एक्स वाई मिलके तिरपन से बड़ी डिजिट होगी तो आपकी आठ सौ कुछ आएगी। ठीक है, समझ आ रहा है यहाँ तक?
अच्छा, अब आपको पता है ये संख्या सतहत्तर से कट रही है, जो अंतर आया वो सतहत्तर से कट रहा है, तो आपको एक चीज़ दिमाग में आना चाहिए आपके, क्या कि सर अगर ये सतहत्तर से कट रही है तो सतहत्तर का टेबल आराम से आप कर सकते हैं। सतहत्तर का टेबल पढ़िए कि हमारा आठ आए, मतलब कि सैकड़े का अंक आठ हो, और सतहत्तर का टेबल पढ़िए कि सैकड़े का अंक सात हो, तो सतहत्तर दाम में यानी सतहत्तर गुणे टेन सात सौ सत्तर बन रहा है, और सतहत्तर गुणे ग्यारह करेंगे तो ग्यारह आठ सौ सैंतालीस बन रहा है, ग्यारह सत्ते सतहत्तर, ग्यारह सत्ते सतहत्तर, सात चौरासी। ठीक है, अब आपको पता चल गया कि या तो ये संख्या हमारी कितनी बन सकती है, या तो हमारी संख्या ये आठ सौ सैंतालीस होगी तब सतहत्तर से कटेगी जो अंतर आया है, और या तो सात सौ सत्तर होगा तब कटेगा। आपको पता है कि अगर ये इसका अंतर आठ सौ सैंतालीस है तो आप कहेंगे कि सर कितने में से तिरपन घटाई जाए कि आठ सौ सैंतालीस है, तो आप कहेंगे सर नौ सौ में से घटाना पड़ेगा, लेकिन हमारा यहाँ संख्या तो आठ सौ ही है, समझ रहे हो। यानी आप कह रहे हैं कि आठ एक्स वाई में से तिरपन घटाने के बाद हमारी संख्या आठ सौ सैंतालीस नहीं आ सकती, क्योंकि अगर सैंतालीस आठ सौ सैंतालीस आएगी तो हमारे आठ एक्स वाई को नौ सौ होना पड़ेगा, यानी कि आपकी जो अंतर आया है उसको कितना होना पड़ेगा, सात सौ सत्तर होना पड़ेगा। अब अगर ये सात सौ सत्तर हो जाता है तो इसका इसका अंतर अगर सात सौ सत्तर हो गया तो आप यहाँ से कहेंगे एट एक्स वाई बराबर सात सौ सत्तर प्लस तिरपन यानी आठ सौ तेईस, यानी एक्स की वैल्यू दो हो गई, वाई की वैल्यू तीन हो गई। अब अगर मैं बात करूं x square plus y square तो दो का स्क्वायर चार प्लस वाई का तीन का स्क्वायर नौ, यानी आपका आंसर हो गया तेरह। समझ में आ गया? यानी आपको क्या करना है, मैं फिर से समझा दे रहा हूँ। लास्ट थ्री डिजिट उठाइए एट एक्स वाई, शुरू की थ्री डिजिट उठाइए तो यहाँ जीरो बढ़ा लीजिएगा तिरपन। अब इसमें से तिरपन घटाएं, ठीक है, और हमारी कोई संख्या ऐसी आनी चाहिए जो सतहत्तर के टेबल की हो। तो आपको ये ध्यान रखना है मेरे भाई, या हम ऐसे कहें कि सतहत्तर का टेबल यानी सात सौ सत्तर, सात सौ सत्तर में क्या जोड़ें, या ऐसे कहें कि तिरपन में क्या जोड़ें कि हमारी संख्या आठ एक्स वाई के फॉर्म किया जाए। तो हम कहेंगे कि आठ एक्स वाई में से तिरपन घटाएंगे और जो संख्या आएगी वो सतहत्तर से कटेगी। तो सतहत्तर से कटने वाली दो संख्याएं आठ सौ के करीब में हैं, एक आठ सौ सैंतालीस है, एक सात सौ सत्तर है। ठीक है, अब अगर आठ सौ सैंतालीस इसको होना है तो आपको पता है एट एक्स वाई, अगर किसी एट एक्स वाई में से तिरपन घट के आठ सौ सैंतालीस हमारा आंसर आता है तो ये नौ सौ हो जाएगा, जो कि यहाँ पे सैकड़े का अंक आठ है, यहाँ पे नौ हो जाएगा, जो कि पॉसिबल नहीं है, यानी इसको सात सौ सत्तर होना पड़ेगा। और अगर आठ एक्स वाई माइनस तिरपन बराबर सात सौ सत्तर तो हमारा आठ एक्स वाई बराबर कितना हो जाएगा, आठ सौ तेईस, यानी कि एक्स की वैल्यू दो, वाई। आई होप आपको समझ में आ गया होगा पूरी तरह से। अगर समझ में आया तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा, अगर चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करिएगा।